दिपाली परवपर माता लक्ष्मी के पूजन की माननेता है। कहा जाता है कि माता लक्ष्मी के पूजन करने से घर में लक्ष्मी का वास रहता है। साथ ही घर में सुक्सम्रद्धी मनी रहती है। बागली में भी रियासर कालीन ऐसा मंदीर है जिसमें सुएम माता लक्षमी भगवान विश्णु के साथ अपने गरूर वाहन पर सवार है। इस मंदीर की खास बातिया है कि यहाँ पर माता लक्षमी और विश्णु के दो सुरुपों के दर्शन एक साथ किये जा सकते हैं। ऐसा बताया जाता है कि गरूर देवता के उपर बेटे हुए माता लक्षमी और विश्णु भगवान कहीं कहीं से देखने को मिलते हैं। पर्तिवर्ट सनुसार इस वर्स भी दिप उस्सो के पाइट दिन पहले से ही पंडित द्वारा मंत उपचार के साथ माता लक्ष्मी का पूजन किया गया है और दिपावली के दिन रात भर यहाँ पर हवन पूजन होता है मंदिर के पूजारी अनिल शर्मा ने बताया कि हमारी पांच पीडियां इस मंदिर की पूजा करती आ रही है इस मंदिर की मांडेता है कि दिपावली के दिन मंदिर में आकर जो कोई भक्त माता लक्ष्मी को अपने घर चलने का नियोता देता है माता लक्ष्मी उनके साथ उनके घर पधारती है साथ ही दिपावली की रातरी बहगवान के साथ गरूर पे सवार है यह गरूर पे बेटे होए प्रतिमा है अद्बूती है मुर्ति और इसकी यहापर जो भी मन्नते मांगते हो पूरी होती है और मा लक्षमी नारायन भग्वान के साल लक्षमी पूजन के दिन सबी जो पीले अक्ष चड़ा के जाते हैं उनके घर घर जाकर वास करती है और उनके सारी बनों कामना पूर्ण करती है तो अभी क्या कारिक्रम चल रहा है अभी पांच उसी अनुष्टान चल रहा है आपर लक्षमीया का लक्षी पूजन के दिन पूर्णावती हो जाएगी इसकी अभी शेट पूजन एकादसी से तो अम्मा उस लक्षी पूजन तक कारिक्रम चलता लेता है अब श्री सुक्त पुरुसुक्त विश्नु सहस्त नाम गुपाल सहस्त नाम का पाट और हवनाधी कारि आते हैं मया से कामना करते हैं अब भी बनो कामना फूर्ण करने के लिए हैं है अब देख रहे हैं हमारा चैनल ऐस डेब्यू टॉन्टिफोर न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब तरे और पास में लगे बेल आइक